11 सितंबर दोपहर के बाद कुंभ राशि मिलेगा प्यार और पैसा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ग्रह नक्षत्रों की लगातार बदलती चाल हर किसी व्यक्ति का भाग्य प्रभावित करता है। यदि किसी व्यक्ति की राशि में ग्रहों की स्थिति ठीक है तो जीवन में सुखद नतीजे मिलते हैं, परंतु ग्रहों की स्थिति ठीक ना होने के कारण जीवन कठिनाइयां पूर्वक व्यतीत होता है। इस संसार में हर किसी व्यक्ति की राशि अलग है और सभी लोगों पर ग्रह नक्षत्रों का प्रभाव भी अलग-अलग पड़ता है। समय के साथ-साथ जीवन में बहुत से उतार चढ़ाव आते रहते हैं, जिसका हर कोई व्यक्ति सामना करता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार आज हम आपको कुंभ राशियों के बारे में बताने वाले हैं। 11 सितंबर दोपहर के बाद कुंभ राशि वालों को अपना सच्चा प्यार और पैसा मिलने वाला है। जो लोग आजकल अपने प्यार को पाने के लिए उनके पीछे भाग रहे हैं, उन्हें अपना प्यार मिल सकता है। जिन लोगों का विवाह हुआ है और अपने वैवाहिक जीवन में हर वक्त कलह पैदा होती है, तो वो भी अब खत्म होने वाली हैं। आप अपने कामकाज में बेहतर प्रदर्शन करने वाले हैं। आप अपनी योजनाओं को सही रूप दे सकते हैं। परिवार की आर्थिक स्थिति में अद्भुत सुधार आ सकता है। दोस्तों, ऐसे ही महत्वपूर्ण बातें आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को अब भी लाइक करें और भोलेनाथ जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय भोलेनाथ जी लिखना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कुंभ राशि का धन राशिफल कैसा रहने वाला है उसके बारे में। अपनी मेहनत और अलौकिक शक्ति का सही प्रयोग करके आप धन और भौतिक सुरक्षा के मामले में समृद्ध होंगे। दिनचर्या में बदलाव करके आप अपने कर्तव्य का भली भांति से पालन कर सकते हैं। धन संबंधित जोखिम से बचें, क्योंकि ऋण लेना आपके लिए हानिकारक होगा। आप अनुभव करेंगे कि आपको अपने करियर पर ध्यान देने की जरूरत है। आपको आपके परिश्रम से भी अधिक अच्छा परिणाम मिलेगा। गलतियों से बचें, क्योंकि वे आपके कार्य या नौकरी को खतरे में डाल सकती हैं। अगर हम कुंभ राशि की लव राशिफल की बात करें तो दुश्मन या विवाद आपकी चिंता का कारण बन सकते हैं, लेकिन आपकी लव लाइफ आपको निराशा नहीं करेगी। प्यार की इन पलों से आपको ऐसा लगेगा जैसे आप सातवें आसमान पर हैं। मेहनत का फल मिलेगा, किंतु किसी विश्वसनीय व्यक्ति से धोखा भी मिल सकता है। आपके हिस्से में है एक मिश्रित परिणामों वाला दिन, जिसमें आपको सफलता के साथ-साथ असफलता का भी सामना करना पड़ सकता है। जो इन खट्टे मीठे क्षणों में एक समान रहे वही सफलता का पात्र है। अगर हम कुंभ राशि की सामान्य राशिफल की बात करें तो आपके मन में कुछ नया और अलग करने की इच्छा तीव्र होगी। आप पहले उन कामों को निपटा ले जिन्हें आप पहले से करते आ रहे हैं। जो कार्य आप अधूरे छोड़ेंगे उन्हें करने के बाद में आपको काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा।
आपके द्वारा लिए गए अधिकतर फैसले सही होंगे। व्यापार में प्रगति की रफ्तार थोड़ी धीमी हो सकती है। किसी काम से धन लाभ की स्थिति लगातार बनी हुई है। आपको किसी भी प्रकार के विवादों में उलझने से खुद को बचाए रखना होगा। अगर हम कुंभ राशि की ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में बात करें तो जो भी काम अपने हाथ में ले, उन्हें सोच समझ कर ले। उन कामों में सफलता की उम्मीद कुछ कम ही है। आपकी महत्वाकांक्षाएं आप पर हावी होने की कोशिश कर सकती हैं। इस स्थिति से बचने का प्रयास आपको करना होगा। आप बहुत अधिक सक्रिय रहेंगे। दिन भर भागदौड़ लगी रहेगी। व्यापार में किए गए कुछ सौदे और अनुबंध आपके लिए फायदेमंद रहेंगे। अगर हम कुंभ राशि की करियर राशिफल की बात करें तो आप अपनी जिम्मेदारियों और लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित कर पाएंगे, क्योंकि कभी-कभी आपका ध्यान भटक जाता है। आप ध्यान तो केंद्रित करेंगे ही, साथ में अपनी प्राथमिकताएं भी तय कर सकेंगे। इस समय का उपयोग अपने उन अधूरे कामों को पूरा करने में करें जो काफी समय से अधूरे पड़े हैं। इस अच्छे समय का भरपूर लाभ उठाएं। अगर हम कुंभ राशि के स्वास्थ्य राशिफल की बात करें तो आपका व्यायाम करने का मन होगा। आप फिर से पहले वाले रास्ते पर आ जाएंगे। अब वह समय आ गया है जब आपको वापस उसी आकार में आना होगा। तो दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं भगवान शिव के इस चमत्कारिक मंदिर का दर्शन है बेहद खास। शिवगणों से है इसका संबंध। सनातन धर्म में भगवान शिव जी को संहार का देवता माना जाता है। भगवान शिव जी स्वभाव से बहुत ही भोले हैं और यह अपने भक्तों से बहुत शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। शिव भक्तों के अंदर शिव के प्रति आस्था कूट कूट कर भरी रहती है, जिसके चलते देश के हजारों मंदिरों के अंदर भक्तों की भारी भीड़ देखने को मिलती है। वैसे देखा जाए तो देश के कोने-कोने में भगवान शिव जी के अनेकों चमत्कारिक मंदिर स्थित हैं, जहां पर दूर-दूर से भक्त दर्शन करने के लिए पहुंचते हैं। आप लोगों ने भी भगवान शिव जी के बहुत से प्रसिद्ध और चमत्कारिक मंदिर के बारे में सुना होगा, परंतु आज हम आपको भगवान शिव जी के एक ऐसे चमत्कारिक मंदिर के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं, जिसके बारे में ऐसे बताया जाता है कि यहाँ पर दर्शन मात्र से ही भक्तों के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। जो भक्त अपने सच्चे मन से भोलेनाथ के दर्शन करता है, उनके ऊपर इनकी कृपा सदैव बनी रहती है। तो चलिए जानते हैं उस मंदिर के बारे में। उत्तर प्रदेश के हापुड़ जिले के पास स्थित है गुड़ मुक्तेश्वर मंदिर। हम आपको भगवान शिव जी के जिस चमत्कारिक मंदिर के बारे में जानकारी दे रहे हैं, इस मंदिर का नाम है गुड़ मुक्तेश्वर मंदिर, जो उत्तर प्रदेश के हापुड़ जिले के पास स्थित है। ऐसा बताया जाता है कि इस मंदिर को गढ़वाल राजाओं ने बसाया था। गंगा नदी के किनारे बसा हुआ यह शहर गढ़वाल राजाओं की राजधानी था।
बाद में पृथ्वीराज चौहान का अधिकार हो गया था। आपको बता दें कि मेरठ से 42 किलोमीटर की दूर पर गुड़ मुक्तेश्वर मंदिर स्थित है और गंगा नदी के दाहिने किनारे पर यह बसा हुआ है। इस मंदिर में वैसे तो भक्तों का आना जाना लगा रहता है, परंतु सावन महीने में शिव भक्तों की भारी भीड़ यहाँ पर देखने को मिलती है। अब बात करते हैं शिव गणों से इसकी जुड़ी कहानी क्या है उसके बारे में। गुड़ मुक्तेश्वर मंदिर के बारे में एक सच्ची कथा बताई जाती है। शिव पुराण के अनुसार इस स्थान पर अभिशप्त शिवगणों की पिशाच योनि से मुक्ति हुई थी, जिसकी वजह से इस तीर्थ स्थल का नाम गुड़ मुक्तेश्वर पड़ा है। भागवत पुराण और महाभारत के अनुसार देखा जाए तो त्रेता युग में यह कुरु राजधानी हस्तिनापुर का भाग था। पुराणों के अनुसार मुक्तेश्वर की शिव का प्राचीन शिवलिंग और मंदिर कारखंडेश्वर यहीं पर स्थित है। काशी, प्रयाग, अयोध्या आदि तीर्थ स्थलों की तरह की गुड़ मुक्तेश्वर पवित्र तीर्थ स्थलों में से एक माना जाता है। अब बात करते हैं कांवड़ यात्रा से जुड़ी यहाँ की तार। भगवान शिव जी का यह मंदिर भक्तों के बीच आस्था का केंद्र बना हुआ है। दूर दूर से भक्त यहाँ पर अपने जीवन की परेशानियों को लेकर आते हैं और शिव जी के आशीर्वाद से सभी कष्टों से मुक्ति पाते हैं। ऐसे बताया जाता है कि सावन में होने वाली कांवड़ यात्रा से भी इस स्थान का गहरा संबंध है। ऐसा माना जाता है कि भगवान परशुराम ने गुरु मुक्तेश्वर से गंगा जल लेकर पूरा महादेव मंदिर में शिवलिंग का अभिषेक किया था। उसी समय से कांवड़ की परंपरा आरंभ हो गई थी। शिवजी के इस मंदिर के दर्शन से भक्तों को आत्म शांति की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल Trending Rashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।